आज मैं निखिल वाजपेयी और हम आप मिलकर के छत्तीसगढ़ में मौर्य काल का अध्ययन करेंगे। छत्तीसगढ़ में मौर्य काल का अध्ययन हम शुरुआत करेंगे तो आप सभी को मालूम होगा कि इसके पहले हमने महाजनपद काल पढ़ा था और महाजनपद काल छठी शताब्दी ईसा पूर्व का था। ये कह सकते हैं कि उसी के आसपास की घटना ही नंदन मौर्य काल की या नंदन मौर्य वंश की है। जैसे कि मैंने लिखा हुआ है कि मौर्य वंशीय राजा चंद्रगुप्त मौर्य एक महान शासक थे। उन्होंने भारत का प्रथम ऐतिहासिक सम्राट होने का गौरव प्राप्त है। आचार्य चाणक्य की सहायता से सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य ने नंद वंश से विजय प्राप्त कर लिया और अपना आधिपत्य जमाया। तो हमें यह तो समझ में आ गया है कि मौर्य काल में हम चंद्रगुप्त, आचार्य चाणक्य और इन्हीं के युग और इसके आसपास के युग की चर्चाएं करने वाले हैं। पर छत्तीसगढ़ में इनका क्या प्रभाव? तो मैं एक पॉइंट इसमें ऐड करना चाहूंगा कि दक्षिण कौशल का यह क्षेत्र संभव था नंदन मौर्य साम्राज्य का अंग था। और ऐसा हमें क्यों लगता है? क्योंकि चंद्रगुप्त मौर्य ने धनानंद की हत्या कर मौर्य वंश का आधिपत्य स्थापित कर लिया था। तो ये जो पॉइंट हमने बोली, आपको ये याद रखना है कि चंद्रगुप्त मौर्य ने किसकी हत्या करी थी? धनानंद की हत्या करी थी और उसके बाद में मौर्य वंश की स्थापना करी थी। जो भी मैं पॉइंट्स आपको क्लास में बताता हूं, ये पीएससी और व्यापम को बहुत ध्यान में रखकर बताए जा रहे हैं। ये वीडियो लेक्चर उनको ध्यान में रख के बनाए जा रहे हैं। I hope आप लोग इन्हें नोट करते होंगे और ध्यानपूर्वक सुनते होंगे। पहली बार वीडियो को आप ध्यानपूर्वक सुन लिया करिए, देख लिया करिए, जिससे आपको पॉइंट्स याद हो जाएं और दूसरी बार देख करके आप इन्हें लिख सकते हैं। हम बहुत शॉर्ट वीडियोस क्रिएट करने की कोशिश करते हैं जिससे आपको ज़्यादा समय भी ना लगे और उन शॉर्ट वीडियोस में वो हर पॉइंट कवर हो जाए जो पीएससी और व्यापम के लिए महत्वपूर्ण है। आगे जब हम चलते हैं तो ऐसा माना जाता है कि प्राचीन काल में दक्षिण कौशल यानी कि छत्तीसगढ़ में मौर्य वंश के संभवतः शासन काल रहा होगा। यह जानकारी चीनी यात्री ह्वेन सांग के यात्रा वृत्तांत में भी हमें प्राप्त होती है। एवं जोगीमारा एवं सीता बेगरा की गुफाओं से मिले मौर्यकालीन साक्ष्य से भी हमें यह समझ में आता है कि अगर मौर्यकालीन साक्ष्य हमारे छत्तीसगढ़ के जोगीमारा और सीता बेगरी गुफाओं से मिल रहे हैं, कहीं ना कहीं उनका रिश्ता छत्तीसगढ़ से रहा होगा। जोगीमारा की गुफाओं एवं सीता बेगरा की गुफा सरगुजा जिले में रामगढ़ की पहाड़ियों में स्थित है। अब अपन आगे बात बात करते हैं। मैं आपको जो चीनी यात्री ह्वेन सांग आया था उसने अपने यात्रा वृत्तांत में क्या कहा है, मैं आप लोगों को यह जरूर बतलाना चाहूंगा। इसमें कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स अपन ऐड करते हैं कि चीनी यात्री ह्वेन सांग ने यात्रा वृत्तांत के अनुसार यह बतलाया है कि सम्राट अशोक ने यहाँ बौद्ध स्तूपों का निर्माण कराया था। अशोक के साम्राज्य के अंतर्गत आंध्र, कलिंग और रूपनाथ, रूपनाथ का मतलब है जबलपुर, उस वक्त जबलपुर को रूपनाथ कहा जाता था, के होने की जानकारी प्राप्त होती है। अब आप कल्पना करिए, आंध्र, कलिंग और रूपनाथ अगर क्षेत्र किसी के हिस्से में है तो बीच का छत्तीसगढ़ भी उसी के अधीन रहा होगा। तो इसी से हम एक अनुमान लगाते हैं कि चीनी यात्री ह्वेनसांग के भी किताबों से और उनके यात्रा वृत्तांत से ये क्लियर हो रहा है कि छत्तीसगढ़ में मौर्य काल था। साथ ही साथ में सीता बेगरा और रामगढ़ की पहाड़ियों की जो गुफाएं हैं, वहाँ के जो साक्ष्य हैं, मौर्यकालीन सिक्कों का मिलना, साक्ष्यों का मिलना, ये भी हमें यह प्रमाणित करते हैं कि भैया मौर्य काल का संबंध था। छत्तीसगढ़ में प्राप्त मौर्यकालीन साक्ष्य। जब मैं छत्तीसगढ़ में मौर्यकालीन साक्ष्य की बात करता हूँ तो जांजगीर चांपा, आपको ये याद रखना है कि अभी जांजगीर चांपा जिले दो जिलों में विभक्त हो चुका है। तो पीएससी और व्यापम कई बार पुराने रिकॉर्ड्स को भी परीक्षाओं में लेते हैं और कई बार पीएससी और व्यापम में यह देखा गया है कि वो अपने आंसर को पुराने आंसर को ही रखते हैं और कई बार वो नए जिले को सजेस्ट करके लेते हैं। तो हमें थोड़े से यहाँ पे सावधानी से पढ़ना होगा। जांजगीर चांपा जिले में अकलतरा और ठठारी में मौर्यकालीन सिक्के प्राप्त हुए हैं। ये पूछा जा सकता है कि मौर्यकालीन सिक्के कहाँ से मिले हैं, तो आपको जांजगीर चांपा के अकलतरा और ठठारी का नाम लिख करके तो आना ही है। पर इसमें कई बार यह भी पूछा जाता है कि वो कितने वजन के थे, कितने वजन के थे, कौन से धातु के थे। तो इनसे संबंधित जो प्रश्न है ये भी आपको याद रखना है कि मौर्य काल में कितने वजन के कौन से धातु के सिक्के ज़्यादातर बना करते थे या छत्तीसगढ़ में उनकी प्राप्ति हुई है। वैसे हम जब बात करते हैं तो अकलतरा और तारापुर में चांदी के सिक्के मिले हैं, तो आप अभी याद रखेंगे कि कैसे सिक्के मिले हैं, तो चांदी के सिक्के हमें प्राप्त हुए हैं। रायगढ़ जिले की जब मैं बात करता हूं तो रायगढ़ जिले के बार गांव में भी मौर्यकालीन सिक्के मिले हैं। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि मौर्यकालीन प्रमाण के रूप में हमें ज़्यादातर सिक्कों की ही प्राप्ति हो रही है और उसमें भी वो चांदी के धातु के बने हुए हैं। आहत मुद्राएं की जब हम बात करते हैं तो आहत मुद्राएं जो हैं ये आरंग, उड़ेल और तारापुर नामक स्थानों में मौर्यकालीन आहत मुद्राएं मिली हैं। ये जो आप लोगों को मैं बता रहा हूँ ये रायपुर के आसपास के क्षेत्र हैं। रायपुर के आसपास का है तारापुर, आरंग और उड़ेला। तो तारापुर, आरंग और उड़ेला में जो हमें अहत मुद्राएं प्राप्त हुई हैं, आपको ये याद रखना, इनका वजन भी पीएससी और व्यापम ने पूछ रखा है। तो पीएससी या व्यापम अगर इनका वजन पूछे तो आप बताएंगे कि इनका वजन बारह रत्ती का था। अतः इन्हें तकनीकी दृष्टि से प्राक मौर्य काल का ही माना जाता है। आगे मौर्यकालीन शिलालेखों की जब प्रश्न आती है तो सरगुजा जिले में स्थित रामगढ़ की पहाड़ियों में स्थित जोगीमारा की गुफा में एक शिलालेख मिला है जिसकी भाषा पाली एवं लिपि ब्राह्मी है। और हम सभी को मालूम है कि मौर्य काल में इन भाषा का उपयोग किया जाता था। तो फिर से मैं रिपीट कर रहा हूं इस लाइन को जो लिखा हुआ है, सरगुजा जिले में स्थित रामगढ़ की पहाड़ी में स्थित जोगीमार की गुफा में एक शिलालेख मिला है जिसकी भाषा पाली एवं लिपि ब्राह्मी है, जिसमें नर्तक देवदत्त एवं उसकी पत्नी नर्तिका सुतनुका का प्रेम गाथा का वर्णन मिलता है। इस स्थान को देश की प्राचीनतम नाट्यशाला भी माना जाता है। और इसी से मैं आपको बता दूं कि एक बार यह प्रश्न बना था, देश की प्राचीनतम नाट्यशाला कहाँ स्थित है? तो आपको याद रखना है कि जो जोगीमार की गुफा है, इसे ही देश की प्राचीनतम नाट्यशालाओं में से एक माना जाता है। और यहाँ पे जो हमें शिलालेख मिले हैं पाली भाषा एवं ब्राह्मी लिपि में, इसमें और जो चित्रणों का वर्णन है, जिसमें नर्तक देवदत्त और प्रेमिका नर्तकी सुतनुका का प्रेम गाथा का वर्णन है, इससे हमें समझ में आता है कि शायद ये एक देश की सबसे प्राचीनतम नाट्यशाला रही होगी। इस स्थान पर महाकवि कालिदास जी ने प्रसिद्ध ग्रंथ मेघदूतम की रचना करी थी। और ये कितना महत्वपूर्ण हो जाता है ये स्लाइड हमारे लिए। पूछा जा सकता है मेघदूतम की रचना कहाँ हुई थी? आपको याद रखना है कि इसी गुफा जोगीमारा में हुई थी। मैं एक बार और आप लोगों को इस, इस चीज़ों को बतला दूं कि सरगुजा जिले के रामगढ़ की पहाड़ियों में स्थित जोगीमारा एवं सीता बेगरा की गुफाएं जोगीमारा से, आप लोग एक पॉइंट और याद रखिएगा कि जोगा, जोगीमारा से अशोककालीन लेख की प्राप्ति हुई है, जिसकी भाषा पाली एवं लिपि ब्राह्मी है, जिसमें सुतनुका एवं देव, देवदासी की प्रेम या देवदत्त की जो सुतनुका जिसे हम लोग देवदासी भी कहते हैं और देवदत्त कहते हैं, उनके प्रेम प्रसंगों का उल्लेख है। और मेघदूतम की रचना भी कालिदास जी ने यहीं करी थी, ऐसा बताया जाता है, जिसका रूपांतरण मधुकर पांडे जी ने छत्तीसगढ़ी में किया है। उम्मीद करता हूं ये क्लास में जितने भी इंपॉर्टेंट तथ्य थे मैंने बतलाने की कोशिश करी और आप लोगों को ये क्लास पसंद भी आई होगी। वैसे एक नाम आप लोग और याद रखिएगा कि जोगीमारा और सीता बेंगरी की गुफाओं को सन 1848 ईस्वी में शिकार के दौरान कर्नल आउसले ने खोजा था और 1904 ईस्वी में डॉक्टर ब्लास ने इस पर प्रकाश डाला था। तो दो अंग्रेजों का नाम आपको याद रखना है, जोगीमारा और सीता बेंगरी की जो गुफाओं का हमने अध्ययन किया वो नाइनटीन फोर्टी, सॉरी, सॉरी, 1848 में, 1848 में शिकार के दौरान कर्नल आउसले ने इसे देखा था, इसे जाना था या इसे खोजा था कर्नल आउसले ने। लेकिन 1904 में इस पे प्रकाश डाला या इस पे ज़्यादा ध्यान दिया तो वो है डॉक्टर ब्लास। I hope आप लोगों को क्लास पसंद आई होगी। आपके कमेंट्स और लाइक शेयर सब्सक्राइब का इंतजार रहेगा। आगे हम पढ़ेंगे शुंग वंश और खारवेल वंश, फिर सातवाहन वंश के बारे में। धन्यवाद।